What is Per Capita Income? Per Capita Income है क्या? टोटल कंट्री की जो पॉपुलेशन है और जो इनकम है डिवाइड कर दो, उतनी जो एवरेज आएगी वो होगी Per Capita Income. Per Capita Income is the calculated by dividing the total income of the country by total population. Total income कितनी हुई उसे डिवाइड कर दो टोटल पॉपुलेशन कितनी है, तो एवरेज आएगा। तो ये सही तो नहीं होगा बट एक एवरेज है जो लिया जाता है मेजर करने के लिए कि इस कंट्री की Per Capita Income क्या है, मतलब एक इंसान कितना कमाता है एवरेज। और ये बहुत गलत भी है क्योंकि इसमें करोड़ों की सैलरी वाले भी हैं, लाखों की सैलरी वाले भी हैं और दस हज़ार की सैलरी वाले भी हैं। सबका एवरेज करेंगे तो जो सबसे कम कमा रहा है उसके साथ तो अन्याय हो रहा है ये। बट Per Capita Income का यही है कि जितनी कंट्री की टोटल इनकम हुई उसकी टोटल पॉपुलेशन से उसे डिवाइड कर दो, जो आएगा वो होगी Per Capita Income, per person income. मतलब the country with high Per Capita Income, जिस कंट्री की Per Capita Income ज़्यादा होगी, मतलब इनकम ज़्यादा है कंट्री की, लोग कम है तो उसी की ज़्यादा होगी। Better is the condition of the people, तो वहाँ रहने वाले लोगों की कंडीशन बेहतर होगी। And the more is the development, development definitely ज़्यादा होगा, अमीर कंट्री होगी वो। मतलब कहीं पॉपुलेशन कम है, इनकम ज़्यादा है, तो कंट्री डेफिनेटली डेवलप हो जाएगी। जैसे कि यूरोप है, वहाँ पॉपुलेशन बहुत कम है, इनकम उनकी सही है, अच्छी है, तो Development वहाँ है, बेहतर सुविधाएँ हैं। तो country with high Per Capita Income, जिस कंट्री की Per Capita Income ज़्यादा होगी, better is the condition of the people, लोगों की कंडीशन बेटर होंगी। Per Capita Income is used as comparative scale to जज the development and growth of the two countries. दो कंट्रीज़ के बीच में ग्रोथ को मेजर करने के लिए ये यूज होता है Per Capita Income. कि इस कंट्री की Per Capita Income है मान लो लाख रुपया और एक कंट्री की है दस हज़ार, तो जिसकी लाख रुपए Per Capita Income है डेफिनेटली वहाँ सुविधाएँ ज़्यादा होंगी। तो ये यूज होता है किसके लिए, मेजर करने के लिए या कंपेयर करने के लिए दो कंट्रीज़ को। Per Capita Income का मतलब ये है कि कंट्री में जितनी पॉपुलेशन है वो और कंट्री की जितनी इनकम है वो, तो इनकम डिवाइडेड बाय पॉपुलेशन आ गई Per Capita Income. जितनी ज़्यादा Per Capita Income उतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ वहाँ रहेंगी, उतना ही वो डेवलप कंट्री रहेगी, उतना ही लिविंग स्टैंडर्ड लोगों का अच्छा रहेगा। तो ये पॉपुलेशन के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है। पॉपुलेशन ज़्यादा है तो Per Capita Income definitely थोड़ी कम ही होगी, पॉपुलेशन कम है तो Per Capita Income अपने आप ऊपर चली जाएगी।